अगर आपको ये video अच्छा लगा तो thanks पर जरूर क्लिक करें और अपना प्यार भेजिए।
तुम यहाँ?
हाँ मैं यहाँ। तुम्हें इतनी बार फोन।
हाय, आपकी तारीफ?
ये मेरा फ्रेंड
जय,
Vicky.
जय।
विकी मेरा पेट नेम है।
Oh nice pet. Myself Prachi, मैं इनका देवर हूँ।
ओ
अब पहले कभी आप आए नहीं हमारे घर पे?
He is from London.
London? Nice to meet you. आपसे हाथ मिला के ऐसा लग रहा है कि मानो लंदन की आधी टिकट के पैसे वसूल हो गए। आइए ना, चाय वगैरह कॉफी वगैरह पीते हैं तो ऐसा लगेगा मैं लंदन भी घूमा है। आइए आइए ना, आइए, बहुत मजा आएगा, बहुत मजा आएगा। आइए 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 ना। हाँ हाँ आइए प्लीज, बैठिए बैठिए।
प्राची, तुम वापस कैसे आ गए?
अरे भाभी वो क्या है ना, मैं सुबह गोलू मोलू को पानी पिलाना भूल गया था, तो मुझे याद आया कि उन्हें प्यास लग रही होगी। वो क्या है ना, सुबह घर में टेंशन थी तो मैं ऐसे ही निकल गया, तो बस इसलिए आया। अब बैठिए, मैं आया आया।
हाँ जय, इस वक्त यहाँ से जाओ।
मजाक कर रही हो क्या?
अरे आप लोग खड़े क्यों हो गए? बैठिए ना। भाभी आपने इन्हें कॉफी नहीं पिलाई? आपको पता नहीं है हमारी भाभी बहुत बढ़िया कॉफी बनाती है।
हाँ हाँ, पिला दूंगी।
भाभी कॉफी बनाइए, मैं अभी आता हूँ।
What is this जय? समझाने पर भी समझ नहीं रहे हो। आखिर चाहते क्या हो तुम?
पैसे।
Just shut up जय। उसको अगर शक हो जाता तो बना बनाया खेल बिगड़ जाता।
खेल तो मेरा बना बना बिगड़ा है जब से तुम मेरी लाइफ से निकली हो। Listen sweetheart, I want you back.
What?
अरे ऐसे हैरान क्या हो रही हो किया?
Shut up और ये पैसे लो और दफा हो जाओ ऐसे।
ओके
एक मिनट, पैसे लेने से पहले मुझे वो सारे सबूत लौटा दो। Give me back.
ओ गॉड, वो तो मैं भूल गया।
What?
देखो, अगर मैं यहाँ सबूत लेकर आता ना तो तुम तो उसे जला देती, लेकिन मैं उन सबूतों को सीने से लगा कर रखूंगा।
शट अप जय, और प्लीज मुझे गुस्सा मत दिलाओ। दफा हो जाओ यहाँ से। अब ना ही तुम्हें ये पैसे मिलेंगे और ना ही। छोड़ो। How can you do this cheat?
The money.
किया क्या हो रहा है ये? और ये आदमी कौन है?
वो ये जबरदस्ती घर में घुसा है और मेरे साथ जबरदस्ती कर रहा है।
किया ये पैसे?
ये पैसे पता नहीं मेरे पास कहाँ से आए।
मुझे पता है, जानना चाहोगी? एक मिनट। हाँ
ये सब झूठ है। जिस किसी ने भी तुम्हें ये video भेजा है वो मुझे फंसाना चाहता है। I swear ये मैं नहीं हूं,
बस करो किया, इतना झूठ भी मत बोलो कि खुद की नजरों में गिर जाओ।
मैं सच कह रही हूँ।
बस ये video मैंने खुद रिकॉर्ड किया है किया, खुद अपनी नजरों से देखा है तुम्हें तिजोरी से पैसे निकालते हुए। बहुत शौक है ना सबूत इकट्ठे करने का, अब यही सबूत तुम्हारे खिलाफ इस्तेमाल किया जाएगा। किया
गया तुम्हारा सबूत। अब साबित करो कि ये पैसे मैंने चुराए। बोलो, तुम मेरा कुछ नहीं बिगाड़ पाओगी, जैसे हर बार नहीं बिगाड़ पाई। तुम्हारा पुराना ट्रैक रिकॉर्ड ही देख लो। हर बार, हर बार तुमने मुझे गलत साबित करने की कोशिश की और हर बार सबके सामने तुम ही गलत साबित हुई हो, क्योंकि छेड़ी अंकल तुमसे ज्यादा मुझ पर भरोसा करते हैं।
तुम्हारी सच्चाई की ना तो कभी वैल्यू थी और ना ही कभी होगी।
होगी किया, जरूर होगी। छोटी मोटी लड़ाइयां हार गई हूं, इसका मतलब ये नहीं है कि जंग हार जाऊंगी। इस बार तो तुम्हारी पोल, I am sorry, तुम्हारे और तुम्हारे पति की पोल खोल के रहूंगी। क्या हुआ, झटका लगा? किया अभी तो और झटके आने बाकी हैं।
कांग्रेचुलेशंस tosty. वैसे मुझे एक्सपोज करने के लिए तुमने काफी मेहनत की। वैसे एक बात बताओ, तुम ये साबित कैसे करोगी?
उसकी चिंता तुम मत करो किया। झूठ चाहे कितना भी ठोस या पुख्ता क्यों ना हो, सच के सामने ज्यादा देर तक टिक नहीं पाता।
ये भाषण देना बंद करो, मतलब की बात करो। तुम चाहती क्या हो?
तुम्हारे मुंह से सच सुनना चाहती हूँ। एक बार तुम्हारे झूठ पे विश्वास करके इस घर की बहू बनाया तुम्हें, दोबारा ये गलती नहीं करेंगे किया।
ये बहू बहू क्या लगा रखा है? कोई शौक नहीं था मुझे चतुर्वेदी खानदान की बहू बनने का। वो तो मेरी मजबूरी थी, इसलिए मुझे vaidh जैसे लड़के से शादी करनी पड़ी, वरना मैं खुद इस शादी से और इस नाटक से तंग आ चुकी हूँ।
अच्छा, ऐसी क्या मजबूरी है तुम्हारी किया?
मेरे डैड के मरने के बाद अगर कोई मेरा ख्याल रख सकता था तो वो है सिर्फ छेदी अंकल। मेरे डैड ने अपने विल में एक शर्त रखी थी कि मुझे vaidh से शादी करनी होगी, वरना ये प्रॉपर्टी एनजीओ में चली जाएगी। जैसे तैसे मुझे ये एक साल निकालना है, उसके बाद तुम अपने रास्ते, मैं अपने रास्ते।
और तुम्हें लगता है कि एक साल के बाद तुम्हें जो चाहिए वो तुम्हें मिल जाएगा, है ना?
Why not? अगर तुम अपना मुंह बंद रखो तो, या फिर मैं किसी तरह तुम्हारा मुंह बंद कर दूं।
चुपचाप खड़ा रहे।
किस किस का मुंह बंद करोगी किया?
पिताजी, पिताजी वो
मुझे कुछ सुनने की जरूरत नहीं है। जो सुना वो काफी है मेरी आंखें खोलने के लिए। तुमने मेरे परिवार के साथ इतना बड़ा धोखा किया जिसकी ना कोई सफाई हो सकती है और ना कोई माफी। और माफी तो मेरे अपराध की भी नहीं है। तुमने मुझे गुनहगार बनाया मेरे बेटे का। मैंने मजबूर किया मेरे बेटे को तुमसे शादी करने के लिए। एक तुम हो जो अपने मरते हुए बाप की इच्छा तक पूरी नहीं कर पाई, और एक मेरा बेटा है, मेरा वेद, जिसने मेरी जिद के आगे अपनी खुशियों का गला घोंट दिया, अपने सपनों का बलिदान दे दिया। मुझे माफ कर दे वेद बेटा।
नहीं नहीं पिताजी,
मैं बहुत बहुत बड़ा गुनहगार, मुझे माफ कर दे।
ऐसा मत कहिए।
और अगर tosty ने आज ये सब साबित नहीं किया होता तो न जाने कितने दिनों तक तुम हमें धोखा देती रहती। tosty बेटा, मुझे समझ में नहीं आ रहा कि मैं किन शब्दों में तुम्हारा धन्यवाद दूं।
उसकी जरूरत नहीं है पिताजी, मेरा फर्ज था, लेकिन इसने जो कुछ किया है वो।
पिताजी वो मेरी मजबूरी थी। मैं आपसे माफी मांगती हूँ, मुझसे भूल हो गई। लेकिन जो चीज आसानी से मेरी हो सकती थी उसी के लिए मैंने ये नाटक किया, वरना वो पैसे मुझे नहीं मिलते।
वो पैसे तो अभी भी तुम्हें नहीं मिलेंगे किया। किशोर के विल के मुताबिक वो पैसे एनजीओ को ही जाएंगे, एक फूटी कौड़ी तुम्हारे हाथ में नहीं आएगी। अभी इसी वक्त मेरी नजरों से और मेरे घर से हमेशा के लिए दूर हो जाओ। भूल कर भी कभी हमारे परिवार की ओर लौट कर देखना मत। निकल जाओ यहां से, निकल जाओ यहां से, निकल जाओ यहां से।
छोड़ दो इनको।
I am sorry किया, लेकिन अब तो मेरे किसी भी काम की नहीं।
रुक जाइए किया जी,
Thank you vaidh जी, मैं जानती थी आप मुझे जरूर रोकोगे। आखिर हम पति पत्नी जो है।
आप एक बात भूल गई, आपके गले में मेरे नाम का मंगलसूत्र है जिस पे आपका कोई अधिकार।
गणपति बप्पा
मोरया।
गणपति बाप्पा मंगल मूर्ति।
Thank you भगवान जी, आपने हमारे परिवार पे आई इतनी बड़ी मुसीबत को दूर कर दिया। Thank you.
वैसे तो आपने जो भी मेरे लिए किया, हमारे लिए किया, उसके लिए मैं आपका बहुत आभारी हूँ ही, पर उससे भी ज़्यादा आभारी मैं एक और बात के लिए हूँ। आपने इतने तनाव भरे माहौल में भी मेरे पिताजी को संभाल के रखा। मैं बहुत डर गया था भगवान कि कहीं उन्हें कुछ ना हो जाए, उनकी तबीयत ना खराब हो जाए, पर आप अपने
भैया अब तो सब ठीक हो गया ना, फिर ये आंसू कैसे?
खुशी के।
चलिए बहुत खुशी मना ली यहाँ पे, थोड़ी खुशी घर के लिए भी बचाइए। चलिए चलते हैं।
नितिका,
tosty,
मेरा मन कह रहा था कि आज तुम मिलेगी, भगवान जी ने मेरी सुन ली।
अब कैसे हैं सब?
बढ़िया, बहुत खुश हैं। ये किया के जाने के बाद तो ऐसा लगता है जैसे सबके सर से 100 टन का बोझ उतर गया। सब लोग चैन की सांस ले रहे हैं, बहुत खुश हैं।
चलो अच्छा है, मैं जरा मंदिर होके आती हूँ।
नितिका जी, इतना भी बड़प्पन मत दिखाइए कि सामने वाला सचमुच खुद को छोटा समझने लगे। मैंने आपके साथ जो किया है, वैसे तो मैं इस लायक भी नहीं हूँ कि आपके सामने आ सकूँ। हमदर्दी पाना तो बहुत दूर की बात है। आप जो मेरे लिए कर रही हैं उसके लिए मैं बहुत एहसानमंद हूँ।
vaidh जी, हमारे बीच जो कुछ भी हुआ उसका गुस्सा था मुझे, लेकिन इतनी समझ भी थी कि अगर कोई इतना अच्छा इंसान किसी का दिल दुखाता है तो ज़रूर उसके पीछे कोई बहुत बड़ी वजह होगी। जब tosty ने मुझे बताया कि किया कैसी लड़की है, तब मुझे समझ में आया कि आपने ये शादी सिर्फ अपने पिताजी की खातिर की है। जो लड़का अपने पिताजी के लिए अपनी खुशियां छोड़ दे वो बुरा इंसान हो ही नहीं सकता। मैंने आपकी मजबूरी समझी, इसलिए tosty की मदद की। एक्चुअली मदद करके कोई एहसान नहीं किया मैंने, इसमें मेरा भी कहीं कोई स्वार्थ था।
स्वार्थ, स्वार्थ, ये स्वार्थ क्या था इनका?
ऐसे ही कह गए, जाने दीजिए, चलिए।
अरे ऐसे ही थोड़ी कोई कहता है कि स्वार्थ था।
अरे।
यार छोड़िए, सारी डिस्कशन घर में जाके करेंगे। चलिए।